अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां की किताब से चैप्टर नंबर ट्वेंटी और चैप्टर नंबर 21। दोनों चैप्टर हम लोग आज के इस वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट करने वाले हैं। पिछले वाले वीडियो की तरह पिछले वाले वीडियो में भी हम लोग दो चैप्टर कंप्लीट किए थे जो कि मिर्ज़ा गालिब की लिखी हुई गज़ल थी, ठीक है। और ये जो दोनों चैप्टर है ये भी गज़ल ही है, लेकिन ये yagana Changezi की लिखी हुई गज़ल है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग yagana Changezi के बारे में कुछ डिटेल्स जानेंगे, क्योंकि क्वेश्चन भले ही गज़ल से पूछे या ना पूछे, लेकिन हंड्रेड परसेंट मुसन्निफ़ यानी कि राइटर से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है राइटर यानी कि मुसन्निफ़ से, तो इसीलिए yagana Changezi के बारे में जानना ज़रूरी होता है। और उसके बाद से गज़ल से तो क्वेश्चन पूछता ही नहीं है। हो सकता है कि हाँ सब्जेक्टिव में पूछ दे, दो ठो लाइन दे दे और बोल दे तशरीह करने के लिए, लेकिन आ, कोई दो ठो लाइन दे देता है। अब ज़रूरी नहीं है कि गज़ल से ही देगा, मरसिया से भी दे सकता है, ठीक है। नज़्म यानी कि कविता से भी दो लाइन उठा कर दे सकता है, ठीक। तो आज तक तो गज़ल से क्वेश्चन नहीं पूछा गया ऑब्जेक्टिव में, ज़्यादातर पूछा गया है ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन मुसन्निफ़ यानी कि राइटर से। तो इसीलिए चलिए समझते हैं हम लोग yagana Changezi के बारे में कुछ डिटेल्स, ठीक है। तो देखिए, इनका पूरा नाम था मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास yagana Changezi, ये इनका पूरा नाम है, फुल नेम मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास yagana Changezi. फेमस किस नाम से हुए हैं? yagana Changezi के नाम से, ठीक। और इनकी पैदाइश हुई थी सत्रह अक्टूबर अट्ठारह सौ चौरासी को पटना सिटी के मोहल्ला मुगलपुरा में। याद रखिएगा अठारह सौ चौरासी मत भूलिएगा और पटना सिटी मत भूलिएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में पोस्ट क्वेश्चन पूछता है कि yagana Changezi की पैदाइश कब हुई, तो ऑप्शन में दिया रहेगा अठारह सौ चौरासी। अगर इस तरह नहीं पूछता है तो इस तरह पूछेगा कि कहाँ हुई, और ऑप्शन में दिया रहेगा पटना सिटी, तो आप लोगों को पटना सिटी टिक करना होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़िए। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन उर्फ़ मिर्ज़ा प्यारे साहब। क्या नाम था इनके फादर का, पिताजी का? मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन उर्फ़ मिर्ज़ा प्यारे साहब, ये थे इनके पिताजी। और इनकी इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा की बात कर लें, इनकी जो इब्तदाई तालीम है वो मौलाना मोहम्मद सईद हसरत के मदरसे में हुई थी। जो भी शुरुआती शिक्षा होती है ये जाकर जाते थे मदरसा, किसके मदरसा में? मौलाना मोहम्मद सईद हसरत के मदरसे में जाते थे। और वहाँ पर ये उर्दू की मतलब जो भी शुरुआती शिक्षा होती है, इब्तदाई तालीम वो हासिल किए थे। जो भी बेसिक उर्दू में पढ़ाया जाता है वो सारी चीज़ें पढ़ाई किए। और फिर उसके बाद से Mohammedan Anglo Arabic school Patna city में इनका दाखिला हुआ यानी कि एडमिशन हुआ, और फिर वहाँ पर सभी सब्जेक्ट की पढ़ाई करना शुरू कर दिए, ठीक है। तो ये थी बात, याद रखिएगा। और फिर उन्नीस सौ तीन में ये एंट्रेंस पास कर लिए। कब पास किए? उन्नीस सौ तीन में। और उन्नीस सौ चार में ये कलकत्ता चले गए। उन्नीस सौ तीन में एंट्रेंस पास किए और उन्नीस सौ चार में ये कलकत्ता चले गए। लेकिन जब ये कलकत्ता गए उन्नीस सौ चार में तो वहाँ पर कलकत्ता का इनका माहौल अच्छा नहीं लगा, फिर वहाँ से वापस लौट आए अपने घर मुगलपुरा में, ठीक। और फिर 1905 में ये लखनऊ चले गए। और जब ये 1905 में लखनऊ गए तो वहाँ वहीं पर रहना शुरू कर दिए, मतलब ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी जो है वो लखनऊ में ही बसर किए थे। और 1913 में कनीज़ हुसैन से शादी भी हो गई। याद रखिएगा, कनीज़ हुसैन, कनीज़ हुसैन से yagana Changezi की शादी हो गई कब? 1913 में, ठीक। आगे बढ़िए, 1923 तक ये अवध अखबार में नौकरी की, फिर रेलवे में क्लर्क रहे। यहाँ पर ज़रा ध्यान दीजिए, ये अवध अखबार में कुछ दिनों के लिए नौकरी करने चले गए और लगभग 1923 तक ये अवध अखबार में नौकरी किए और फिर उसके बाद से ये रेलवे में क्लर्क बन गए। और क्लर्क भी कुछ ही दिनों तक, मतलब इसकी भी नौकरी कुछ ही दिनों तक किए और फिर 1924 में ये इस्लामिया हाई स्कूल में मुलाजमत करने लगे, यानी कि जॉब करने लगे। कौन से स्कूल में? इस्लामिया हाई स्कूल, ठीक। और उसके बाद से ये कई जगह जाकर जॉब किए थे। 1926 ईस्वी में ये लाहौर गए थे, वहाँ पर जाकर कोई दूसरा जॉब किए थे, ठीक। और लास्ट में इनका 1942 ईस्वी में रिटायरमेंट हो गया। मतलब कई जगह ये गए थे। लेकिन 1951 में बेगम यगाना, यानी कि yagana Changezi की बेगम वाइफ का क्या नाम था? कनीज़ हुसैन। तो 1951 में yagana Changezi की बेगम यानी कि उनकी पत्नी जो है वो पाकिस्तान चली गई और इनके बच्चे भी पाकिस्तान चले गए थे। तो जब yagana Changezi चंगेज़ी के बाल बीवी बच्चे सभी लोग पाकिस्तान चले गए तो ये इंडिया में अकेला महसूस कर रहे थे। तो yagana Changezi भी कहाँ चले गए? पाकिस्तान चले गए अपने बाल बीवी बच्चों के साथ रहने के लिए। कब गए? तो 1951 ईस्वी में ही गए थे। अपने इनकी जब इनकी वाइफ गई उसके ठीक कुछ दिनों के बाद ये भी चले गए थे, ठीक। लेकिन जब ये 1951 ईस्वी में पाकिस्तान गए तो ठीक एक साल के बाद 1952 में वापस लखनऊ दोबारा आ गए, ठीक। और जब 1952 ईस्वी में ये लखनऊ वापस आए तो बावन के बाद तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, यानी कि तीन चार सालों की इनकी जो ज़िंदगी थी वो बहुत ज़्यादा मुसीबतों में गुजरी। और वैसे भी ये अपनी पूरी ज़िंदगी ख़त्म कर दिए थे आने जाने में, मतलब संघर्ष किए थे बहुत ज़्यादा। कभी यहाँ गए, कभी वहाँ गए, कभी कलकत्ता, कभी लखनऊ, और सबसे ज़्यादा जगह तो ये जॉब किए थे, मतलब छः सात आठ जगह ये जॉब किए थे, ठीक। तो ये मतलब आने जाने में पूरी ज़िंदगी ख़त्म कर दिए थे संघर्ष में ही, इनको कभी चैन नहीं मिला था। जिस तरह मुग़ल बादशाह थे बाबर, हुमायूं, वो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ युद्ध ही किए थे, कभी यहाँ युद्ध कभी वहाँ युद्ध, मतलब वो ज़िंदगी में युद्ध ही किए थे, कभी उनको चैन नहीं मिला था। उसी तरह यहाँ पर yagana Changezi के साथ हुआ था। ये अपनी ज़िंदगी में कभी यहाँ जाते थे, आने जाने में ही पूरी ज़िंदगी ख़त्म कर दिए और इनको कभी चैन नहीं मिला और आखिरकार इनका इंतकाल हो गया था 3 नहीं तो 4 फरवरी 1956 ईस्वी को, ठीक। तो ये था yagana Changezi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोग को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इन दोनों गज़ल का तशरीह करके बहुत ही अच्छे तरीके से समझाती हूँ। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट।
तो अब चलिए मैं आप लोगों को एक एक करके दोनों गज़ल की तशरीह कर देती हूँ। देखिए, पहली गज़ल के शुरुआत में yagana Changezi लिखे हैं कि अदब ने दिल के तकाज़े उठाए हैं क्या क्या, हवस ने शौक़ के पहलू दबाए हैं क्या क्या। देखिए, पहला लाइन है और बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में yagana Changezi इस लाइन को लिखे हैं। ज़रा इसका मतलब समझिए। देखिए, अदब यानी कि तहज़ीब। अदब जो होता है वो दिल के तकाज़े यानी कि दिल की ख्वाहिशों पर लिमिट लगाए रखता है। जो भी आप लोगों का दिल का ख्वाहिश है, जो भी शौक़ है, जो भी आप पाना चाहते हैं, जिस चीज़ को हासिल करना चाहते हैं, उस पर लिमिट कौन लगाता है? अदब। जैसे कि मान लीजिए आप लोग चाहते हैं कि 24 आवर्स, 24 के 24 घंटा हम लोग मोबाइल चलाते रहें, दिन रात हमारे हाथ में मोबाइल रहे और हम लोग चलाते रहें, तो क्या आपको तहज़ीब इजाज़त देगी कि आप दिन रात मोबाइल चलाते रहिए? दिन रात चलाने की जो है ना इजाज़त आपको अदब कभी नहीं देगी। ठीक, तो अदब क्या करती है, आपके अंदर लिमिटेशन लगाती रहती है। जो भी आप लोगों का दिल का ख्वाहिश है, जो भी आप लोगों का शौक़ है, ठीक, जो चीज़ आपको हासिल कर, जो चीज़ आप हासिल करना चाहते हैं उसको हासिल करने में अगर दूसरों को तकलीफ़ पहुंच रही है, दूसरों को दुख दर्द पहुंच रहा है, दूसरों को नुकसान पहुंच रहा है, तो अदब आपको कभी भी इजाज़त नहीं देगी कि आप उस चीज़ को हासिल करें। ठीक, तो वही बात बोला गया है कि अदब आपके आपके अंदर लिमिटेशन यानी कि आपके अंदर बंदिशें लगाती है गलत काम करने से, गलत ट्रैक पकड़ने से। ठीक, लेकिन हवस जो होता है, हवस मतलब समझते हैं किसी चीज़ को पाने के लिए अच्छे बुरे में इंसान फ़र्क नहीं समझता है, क्या सही है क्या गलत है वो नहीं देखता है, बस उस चीज़ को पाना है किसी भी हाल में। अब उस चीज़ को पाने के लिए वो किसी का मर्डर भी कर सकता है, किसी को दुख नुकसान भी पहुंचा सकता है, किसी मतलब ढेर सारे लोगों को तकलीफ़ हो सकती है, मतलब चाहे कुछ भी हो, सही गलत में वो फ़र्क नहीं समझता है, वो बस वो चीज़ उसको पा लेना है, उस चीज़ चाहिए ही चाहिए, उसी को बोला जाता है हवस। मतलब किसी भी हाल में मुझको वो चाहिए, अब उसके लिए मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े, उसी को बोला जाता है हवस। तो हवस जो होता है वो आपको एक्टिव करता है, प्रेरित करता है, मोटिवेट करता है अपने शौक़ को पूरा करने के लिए। जो आप पाना चाहते हैं उसको हवस क्या करता है, आप लोग को एक्टिव करता है कि जाओ पा लो उसको। ठीक है, मतलब हवस जो होता है आप लोगों को गलत ट्रैक पर ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन इसी का ठीक अपोजिट होता है, उल्टा होता है अदब, तहज़ीब, जो कि आप लोग को हमेशा सही ट्रैक पर रखने की कोशिश करता है। ठीक है, तो वही बोला जा रहा है कि अदब आपको हमेशा सही रास्ते पर चलने की मतलब अनुमति देता है। आप जो है ना आपके अंदर लिमिटेशन लगाते रहता है, लेकिन हवस जो होता है सारे बाउंड्री को तोड़वाता है, सारे लिमिटेशन को तोड़वाकर आपको प्रेरित करता है, मोटिवेट करता है कि आप जाकर जो चीज़ हासिल करना चाहते हैं वो चीज़ हासिल कर लो। ठीक, इसी फरेब ने मारा कि कल है कितनी दूर, इस आज कल में अबस दिन गवाए हैं क्या क्या। देखिए इस लाइन में yagana Changezi बोल रहे हैं कि इसी फरेब, इसी धोखे ने मुझे मार दिया कि कल है कितनी दूर। मतलब मैं किसी भी काम को कल पर टाल देता था कि कल तो अभी बहुत दूर है, यानी कि कल आने में बहुत ज़्यादा समय है, तो मैं किसी भी काम को कल पर टाल देता था और कल कल करते करते मैंने बहुत ज़्यादा बेकार के दिन गंवा दिए और आज मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, सब कुछ छूट गया है। तो वही बोल रहे हैं, इसी फरेब, इसी धोखे ने मुझे मार दिया कि कल बहुत ज़्यादा दूर है। मैं यही सोचता था कि कल आने में तो बहुत ज़्यादा समय है और मैं काम नहीं करता था। इस लाइन के माध्यम से yaganah Changezi ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हर काम का एक समय होता है, आप उस समय में उस काम को कर लिया करें, उस काम को आप कल पर ना टालें, नहीं तो आप लोगों का भी हाल मेरे तरह होगा। मैं भी कल पर हर काम टाल दिया करता था और आज मेरी हालत ये है कि मेरे हाथ में कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ छूट गया है। तो आप हर काम को समय पर कर लिया करें। और ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखा जाता है स्टूडेंट के साथ। स्टूडेंट जब भी पढ़ने के लिए जाते हैं, थोड़ा सा पढ़ते हैं, समझ में नहीं आया, बंद कर कर रख देते हैं किताब, सोचते हैं कि कल से, मतलब बाद में पढ़ेंगे, बाद में जाते हैं तो कल से पढ़ेंगे। जब कल होता है तो सोचते हैं कि आज सैटरडे है, आज से नहीं सोमवार से पढ़ेंगे, अच्छा दिन, शुभ मुहूर्त ढूंढते हैं, शुभ दिन, एक तारीख से पढ़ेंगे, इस तरह सोचने लगते हैं स्टूडेंट। और इस तरह खुद से ही बहाना करते करते वो एक बीमारी का भी शिकार हो जाते हैं जिसका नाम है बहाना साइटिस। और स्टूडेंट को बहाना साइटिस बीमारी हो जाती है, हमेशा बहाना कर कर के पढ़ाई टाल देते हैं, ठीक है। और उसके बाद से एग्ज़ाम का समय आ जाता है, एग्ज़ाम के दिन सोचते हैं काश मैं पढ़ लिया होता। देखिए, इसका सबसे बहाना साइटिस नाम की बीमारी का सबसे बड़ा तोड़, सबसे बड़ा इलाज है ज़िद। अगर आप ज़िद कर लिए कि मैं आज से ही पढ़ूंगा, अभी से ही पढ़ूंगा, ठीक है, या फिर मैं आज ही से पढ़ूंगी, तो ज़िद सबसे बड़ी चीज़ होती है, हर नामुमकिन काम को भी मुमकिन कर देती है। ज़िद आप लोग कर लीजिए कि मुझे आज ही से पढ़ना है, तो वही दिन आपका शुभ दिन होगा, वही दिन आप लोग का पहला दिन होगा और उसी दिन से आप सफल होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ज़िद सबसे बड़ी चीज़ होती है, हर नामुमकिन काम को मुमकिन कर देती है। ज़िद पर उतरिए, हाँ मुझको पढ़ाई करना है, करना है, हैं। चलिए आगे बढ़िए। पहाड़ काटने वाले ज़मीं से हार गए, इसी ज़मीं में दरिया समाये हैं क्या क्या। ये पहाड़ काटने वाला बोला गया है फरहाद को। फरहाद और उसकी महबूबा रहती है शीरी। देखिए फरहाद शीरी की कहानी है एक, आप लोग देख लीजिएगा, मैं उतना हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ कि वो कहानी क्या है, लेकिन हाँ इतना बताया गया है कि जो शीरी रहती है फरहाद की महबूबा गर्लफ्रेंड, वो फरहाद से बोलती है कि मेरे पिताजी तुम्हारे साथ मेरी शादी तभी कराएंगे जब तुम मेरे घर का जो सामने वाला पहाड़ है उसको काट कर उसके बीच में से दरिया तुम निकाल दो। तो फरहाद जो है ना अपने महबूबा शीरी के लिए पहाड़ काटने चला जाता है और पहाड़ काटता है, काटता है, काटता है, ठीक, किसके लिए? सिर्फ अपने महबूबा शीरी के लिए, शादी करने के लिए पहाड़ काटने के लिए चला जाता है और काटते जाता है, काटते जाता है और अंत में एक ऐसा समय आता है कि वो जो फरहाद है वो पहाड़ काट कर बीच में से दरिया भी निकाल देता है। उस दिन वो बहुत ज़्यादा खुश होता है कि आज चलो, आज मेरी महबूबा जो है शीरी, शीरी से शादी हो जाएगी, ठीक है, शीरी के जो पिताजी है आज मेरा शादी करा देंगे, आज मैं जीत गया, जीत गया, मैं इस पहाड़ के बीच से दरिया निकाल दिया। लेकिन उसी दिन उस फरहाद को मालूम चलता है कि उसकी जो महबूबा है शीरी, वो मर गई, उसका इंतकाल हो गया।
जब ये बात फ़रहाद को मालूम चलता है ना, तो फ़रहाद भी अपना जान कुर्बान कर देता है, वो भी अपने आप को मार डालता है और वो भी मर जाता है। तो वहीं पर, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि पहाड़ काटने वाला इतना ताकतवर इंसान जो पहाड़ को काट कर बीच में से दरिया निकाल दिया, वो इंसान ज़मीन से हार गया। यानी कि देखिए बहुत बड़ी बात है, बड़े बड़े लोग भी क्या होते हैं, ज़मीन में ही दफन होते हैं। हर इंसान ज़मीन से हार जाता है। ज़मीन में बड़े बड़े दरिया यानी कि बड़ी बड़े समुद्र दरी, दरियाए समय होती है। तो ये इंसान कौन सी खेत की मूली है, बड़े बड़े इंसान को ज़मीन में ही दफन होना है। तो यहाँ पर बोला गया है पहाड़ काटने वाला इतना ताकतवर इंसान भी ज़मीन से हार गया। जीत जाने के बावजूद भी उसकी महबूबा मिलने वाली थी, लेकिन फिर भी वो ज़मीन से हार गया। यानी कि ज़मीन जो है ना उसकी महबूबा को अपने अंदर दफन कर ली। तो बड़ा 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 आदमी भी ज़मीन के अंदर ही दफन होता है, चाहे वो कितना भी ताकतवर इंसान क्यों ना हो। ठीक है, वही बोला गया है बात। ठीक है, बुलंद हो तो खुले तुझ पे ज़ोर पस्ती का, बड़े बड़ों के कदम डगमगाए हैं क्या क्या। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि बुलंद, जो इंसान ऊंचाई पर होता है ना, उसी को मालूम रहता है कि नीचे गिरने पर क्या हाल होगा मेरा। मतलब नीचे का स्तर उसी को मालूम चलता है जो ऊंचाई पर रहता है और उसी का कदम डगमाता डगमगाता है। नहीं तो जो नीचे रहने वाले हैं, हमेशा जो ज़मीन के स्तर पर रहने वाले हैं, उनको क्या मालूम कि ऊंचाई पर जाने से क्या होता है। जो लोग पहले से ही ऊंचाई पर हैं उनको उन्हीं के कदम डगमगाते हैं, क्योंकि उनको मालूम होता है कि ज़मीन का स्तर क्या है। खुशी में अपने कदम चूम लूँ तो ज़ेबा है, वो लग्जिशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या। देखिए यहाँ पर yaganah Changezi बोल रहे हैं कि मैं रास्ते से होकर जा रहा था और जाते वक्त मेरा जो पैर है वो लड़खड़ाया और मैं ज़मीन पर गिर पड़ा, और जब मैं ज़मीन पर गिरा तो किसी के चेहरे पर मुस्कान आ गई, मतलब मुस्कुराहट आ गई, वो हंसने लगी। ठीक है, तो ऐसा लगा कि मैं अपने पाँव को उठाऊं और चूम लूँ कि मेरे पाँव की वजह से, मेरे गिरने की वजह से किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट यानी कि मुस्कान आ गई। इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है। ठीक है, अब देखिए लास्ट लाइन है, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ क्या हूँ, खुद अपनी ज़ात पे शक दिल में आए हैं क्या क्या। यहाँ पर बोल रहे हैं yaganah Changezi, लास्ट लाइन है, बोल रहे हैं कि खुदा ही जाने यगाना, देखिए अपना तखल्लुस यगाना यूज़ किए हैं। ठीक है, तो बोल रहे हैं कि यगाना, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ क्या हूँ, खुद अपनी ज़ात पे शक करता हूँ कि आखिर मैं कौन हूँ, और मेरे दिल में ख्याल आता है, शक आता है बार बार कि आखिर मैं कौन हूँ क्या हूँ, मैं खुद नहीं डिसाइड कर पाता हूँ आखिर मैं कौन हूँ। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का लास्ट लाइन और पहली गज़ल कंप्लीट। तो अब चलिए मैं आप लोगों को दूसरी गज़ल की तशरीह कर देती हूँ। देखिए दूसरी गज़ल के शुरुआत में लिखे हैं yaganah Changezi कि मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। यहाँ पर yaganah Changezi जो है ना, अपने आप को और अपने दिल को अलग अलग बताया है। देखिए मुझे दिल की, बोल रहे हैं कि मेरा जो दिल है वो ख़ता किया है, मिस्टेक, गलती आप बोल सकते हैं। तो मेरा दिल जो है वो ख़ता किया है और मेरा दिल ख़ता किया है, वो गलती किया है, तो मैं क्यों शर्माऊँ। मुझे शर्माना नहीं आता अपने दिल की गलती पर, दिल की ख़ता पर। और मेरा दिल पराया है, अलग है, मेरा दिल मुझसे अलग है, मतलब पराया बोल रहे हैं दिल को, मेरा दिल जो है वो पराया है और मेरा दिल जुर्म किया है तो मैं उसकी जगह, उसकी सज़ा मैं खुद क्यों भुगतूँ, मतलब पराया जुर्म को मैं अपने नाम क्यों लिखवाऊँ। दिल जब गलती किया है तो दिल को ही सज़ा मिलनी चाहिए, मैं अपना, मुझे मतलब पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। ठीक है, मुझे ए ना खुदा आखिर किसी को मुंह दिखाना है, बहाना करके तन्हा पार उतर जाना नहीं आता। देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं कि ना खुदा बोलते हैं मलाह को, और you can say जो दरिया पार करवाते हैं। ठीक है, तो बोल रहे हैं यहाँ पर yagana Changezi कि ए ना खुदा, मुझे ए ना खुदा किसी को मुंह दिखाना है और मैं अकेले इस इस दरिया को पार करके उस पार नहीं उतर सकता, क्योंकि जब मैं दरिया के उस पार उतरूंगा तो वहाँ पर लोग होंगे और वहाँ पर मैं कैसे मुंह दिखाऊंगा, वहाँ पर मुझको मुंह दिखाना है। और जब मैं अकेले दरिया पार करके वहाँ पर उतर जाऊँगा तो मैं लोगों को क्या मुंह दिखाऊंगा, सब लोग सोचेंगे कि अकेले उतर कर चला गया, बाकी सभी लोगों को छोड़ दिया। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं सबसे पहले सभी लोगों को दरिया पार कराऊँ और तब अंत में मैं दरिया पार करूँगा। ठीक है, क्योंकि मुझको सभी लोगों को मुंह भी दिखाना है ना, उस पार उतरूंगा तो मुझे मुंह भी दिखाना है, सब लोग क्या सोचेंगे कि अकेले ही दरिया पार कर लिया, बाकी सभी लोगों को छोड़ दिया। तो इसीलिए मैं सबसे पहले जितने भी बुज़ुर्ग लोग हैं, जितने भी यहाँ पर लोग इकट्ठा हुए दरिया पार करना चाहते हैं, उनको सबसे पहले मैं दरिया पार कराऊँगा, तब लास्ट में मैं पार करूँगा। ठीक है, मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, मुझे सर मार कर तीसरे से मर जाना नहीं आता। यहाँ पर बोल रहे हैं मुसीबत का पहाड़, परेशानियों का पहाड़ जो है आखिर किसी दिन कट ही जाएगा। देखिए परेशानियां हर इंसान की ज़िंदगी में आती है और हमेशा के लिए थोड़ा ना आती है, उसको किसी ना किसी दिन चले ही जाना है, कट ही जाना है। तो वही बोल रही है yagana Changezi कि मुसीबत का पहाड़ आया है लेकिन एक ना एक दिन ये कट जाएगा और इन परेशानियों मुसीबतों को देखकर मुझे पत्थर से सर मारकर मर जाना नहीं आता। मैं परेशानियों से लड़ता हूँ, मुझे पत्थर से सर मारकर मर जाना नहीं आता, मैं लड़ूंगा परेशानियों से। और ये कब तक परेशानियां रहेंगी, एक ना एक दिन तो इन्हें कटना ही पड़ेगा, एक दिन ये परेशानियां चली ही जाएंगी। दिले बेहौसला है एक ज़रा सी ठेस का मेहमा, वह आंसू क्या पिएगा जिस जिसको गम खाना नहीं आता। देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये जो दिल है वो बेहौसला है, मतलब इसको ज़रा सी ठेस लगती है ना तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाता है दिल, तो वो आंसू क्या पिएगा, मतलब वो दिल जो है आंसू क्या पिएगा जिसको गम खाना नहीं आता। वो इंसान जो जिसको गम मिली हो, जिसको दुख दर्द मिला हो और उस दर्द को बर्दाश्त कर ले रहा है, गम को बर्दाश्त कर ले रहा है और उसके आंख से एक भी आंसू नहीं आ रहा है, उसका समझिए दिल भी बहुत ज़्यादा मजबूत है। ठीक है, तो मेरा जो दिल है वो नाजुक है, थोड़ी सी ठेस पर मेरा दिल जो है ना वो बेहौसला हो जाता है, तो वो दिल क्या आंसू पिएगा।
जिसको गम खाना नहीं आता, जो दिल गम को, दर्द को बर्दाश्त नहीं कर सकता है, वो आंसू क्या पिएगा, उसके आँख से तो आंसू नॉर्मली बात है कि आएगी। तो यहीं पर बात बोला गया है कि जिसको गम खाना नहीं आता वो उसको आंसू पीना भी नहीं आता, उसके आंख में हमेशा आंसू रहेगा। ठीक है। असीरो शौक़ आज़ादी मुझे भी गुदगुदाता है, मगर चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। यहाँ पर बोल रहे हैं कि असीरो यानी कि ग़ुलामों, शौक़ आज़ादी मुझे भी गुदगुदाता है, यानी कि मुझे भी आज़ादी का शौक़ गुदगुदाता है, मैं भी आज़ाद होना चाहता हूँ, मगर चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। लेकिन चादर से बाहर मुझे पाँव फैला, मतलब मैं अपनी लिमिट को क्रॉस नहीं कर सकता, मैं अपने लिमिट के अंदर जो भी बाउंड्री मेरे चारों तरफ बना दी गई है उस बाउंड्री के अंदर मैं रह सकता हूँ, बाउंड्री के बाहर जाने की मैं कोशिश नहीं कर सकता, मतलब मेरा जो औकात है उससे मैं बाहर नहीं जा सकता। तो वही बोल रहे हैं कि मगर चादर, मगर चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। अपने जितना चादर है उतना ही पैर फैलाओ भाई, उससे ज़्यादा क्या ज़रूरी है पैर फैलाना। हाँ, अगर पैर फैलाना ही है तो बड़ा चादर खरीद कर लाओ, और बड़ा चादर खरीद कर लाओ और जितना हो सके उतना ज़्यादा पैर फैलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। आगे बढ़िए, देखिए लास्ट लाइन है, सरापा राज हूँ मैं, क्या बताऊँ कौन हूँ क्या हूँ, समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता। यहाँ पर बोल रहे हैं, ये लास्ट लाइन है, yaganah Changezi बोल रहे हैं कि सरापा राज हूँ मैं, यानी कि सर से पैर तक मैं राज ही राज हूँ, क्या बताऊँ कौन हूँ और मैं क्या हूँ, समझता हूँ, मैं खुद समझता हूँ कि मैं कौन हूँ मैं क्या हूँ, मैं खुद जानता हूँ, मैं समझ जाता हूँ कि मैं कौन हूँ, लेकिन दुनिया को समझाना नहीं आता। मैं तो खुद समझता हूँ कि मैं कौन हूँ, लेकिन दुनिया को समझाना नहीं आता। ठीक है, तो ये था आप लोगों का लास्ट लाइन और दूसरी गज़ल भी हो गई कंप्लीट। तो दोनों चैप्टर होता है कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड या फिर मुसन्निफ़ से रिलेटेड, आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, लाइक ज़रूर कीजिए और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।